हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको Pendrive को रिकवर करके दिखाने वाला हूं। आप देख सकते हैं मेरे पास सिक्सटी फोर जी बी का Pendrive है, जिसमें स्पेस हमें मिलता है fifty seven point two G B और इसमें से हमारा thirty two point six G B free है। और जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो हमें अपना डेटा अंदर देखने को नहीं मिलता है। इसमें मेरे बहुत सारे डेटा थे, अभी डेटा देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसको कैसे हम रिकवर कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो पे ज़रूर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करें जब आपका Pendrive रिकवर हो जाए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपका cmd कमांड यानी जो cmd होता है जिसको हम कमांड प्रॉम्प्ट बोलते हैं, उसको ओपन कर लेना है। सिंपली आप जाएंगे सर्च बार में और यहाँ पे आप लिखेंगे cmd। आप देख सकते हैं कमांड प्रॉम्प्ट यहाँ पे आ गया है। इसको जस्ट ओपन करना है हमें। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं, ओपन करने के बाद मैं थोड़ा इसको साइज को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप क्या करना है, आपको टाइप करना है A double T R I B attrib. इसके बाद स्पेस देना है, यहाँ पे डैश का सिंबल लगाना है। इसके बाद फिर से आपको एच लगाना है, फिर से स्पेस देना है, फिर से आपको डैश लगाना है, फिर से आपको आर टाइप करना है, फिर से आपको स्पेस देना है, फिर से आपको एस टाइप करना है। इसके बाद फिर से स्पेस देकर आपको स्लैश का यूज करना है और फिर से आपको एस लिखना है, फिर से आपको स्पेस देना है, फिर से स्लैश का यूज करके आपको डी टाइप करना है, फिर से आपको स्लैश, फिर से आपको स्पेस देना है और यहाँ पे आपको अपने जो भी ड्राइव होगा, जैसे आप जाते हैं my computer में और यहाँ पे आप देखते हैं तो आप देख सकते हैं मेरे जो इस Pendrive का नाम यहाँ पे दिख रहा है वो ई दिख रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो भी दिखाई देगा वही यहाँ पे टाइप करना है। जैसे हमारे यहाँ पे सी यहाँ पे है, डी ये है और यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है जिसको हमें रिकवर करना है वो ई है, तो आपको वही टाइप करना है अपने अनुसार। तो मैं यहाँ पे ई टाइप कर लेता हूँ, चाहे तो आप कैपिटल ई टाइप कर सकते हैं या स्मॉल ई टाइप कर सकते हैं। ये टाइप करने के बाद आपको कोलन का यूज करना है, इसके बाद बैकवर्ड स्लैश का यूज करना है। बैकवर्ड स्लैश यूज करने के बाद आपको स्टार का यूज करना है, इसको एस्ट्रिक भी बोलते हैं, डॉट का यूज करना है और फिर से आपको स्टार टाइप कर लेने हैं। इतना करने के बाद आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद ये कुछ टाइम लेगा और फिर से जो हमारा यूजर नेम असूस ऐसे करके दिखाई दे रहा है ये आ जाता है। आप देख सकते हैं आ चुका है। अब हम जाते हैं फिर से अपने मेमोरी में।
आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुके हैं। और यहाँ पे जैसे हम इसको क्या करेंगे, ओपन करेंगे, आप देख सकते हैं जितना भी डेटा मेरे इस सिस्टम में था वो यहाँ पे आ चुका है। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए ये हमारा जो Pendrive था ये है और इसमें thirty two point six G B खाली था। और जैसे हम इसको ओपन कर रहे हैं आप देख सकते हैं पूरा जो डेटा हमारा है वो आ चुका है। तो इतनी आसानी से आप अपने डेटा को रिकवर कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हुई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो पे ज़रूर लाइक करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो देखने के लिए, और एक प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, धन्यवाद।